कॉंग्रिस का अगला धक्ष कौन होगा? इसको लेकर जो सस्पेंस था वो धीरे-धीरे खत्म होता जा रहा है। इसी बीच अशोग गहलोत ने साफ बता दिया कि जब उनकी बात राहुल गांधी से अध्यक्ष पद को लेकर हुई तो राहुल गांधी ने क्या कहा? सुनिए अशोग गहलोत ने मीडिया के सवालों का जवाब क्या दिया? कि मैंने भी काफी बात्षित करने कोंशिज करी ही तो वो इत बात के लिए वो कहरे हुँ हमने एक वाध कर लिया कि एक वाध कोई गांधी फैमेली का वेक्ति हम उभी दाने को हो लिया है। कि मुझे मालूम है कि सब लोग चाहते भी हैं पर मैं उनका सम्मान करता हूँ उनकी बातों का प्रदीश कोंगी कमेली परस्ता पैस किया काईगरते चाहते हैं तो मेरे दिल में उनके पर दिल सम्मान बहुत ज़्यादा है पर एक बार हमने कुछ कारणों से तरह करने हुए अशो गहलोत ने साफ कह दिया है कि राहुल गांधी अध्यक्ष नहीं बनना चाहते राहुल गांधी ने अशो गहलोत को सपष्ट संदेश दे दिया कि इस बार कोई भी अध्यक्ष गांधी परिवार से नहीं होगा कॉंग्रिस के अध्यक्षपद के चुनाव को लेकर चल रही चर्चा के बीच अब एक चर्चा ये भी है कि राजिस्थान का सीम कौन बनेगा राहुल गांधी ने कहा है कि वो एक व्यक्ती एक पद सिध्धान्त के पक्ष में है केरल से गुजर रही भारत जोड़ो यात्रा के पंद्रवे दिन जब उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस किया तो उन्होंने साफ इशारा कर दिया राहुल गांधी का जबाब राजिस्थान के सीम अशो गहलोत के लिए साफ संदेश माना जा रहा है क्योंकि उन्होंने दिल्ली में कहा था कि कॉंग्रेस अध्यक्ष के साथ कोई शक्स मुख्यमंत्री या मंत्री रह सकता है अब अशो गहलोत के अगला कॉंग्रेस अध्यक्ष बनने की पूरी संभाबना है ऐसे में कयास ये हैं कि क्या वो सीम का पद छोड़ेगे दूसरी ओर कॉंग्रेस नेता सचिन पाइलिट की नजर राजिस्थान में सीम की कुरसी पर है लेकिन उनके नाम पर मुख्यमंत्री अशो गहलोत तयार नहीं है ऐसे में कॉंग्रेस आलाखमान यारी गांधी परिवार के लिए पार्टी अध्यक्ष के सवाल से ज़ादा इस वक्त सबसे पहचीदा सवाल ये है कि राजिस्थान का अगला सीम कौन होगा माना जा रहा है कि राहुल गांधी एक व्यक्ती एक पद की पैरवी कर रहे हैं और अशो गहलोत को उन्होंने सपष्ट इशारा दे दिया है राहुल गांधी कॉंग्रेस अध्यक्षपद पर लोटने को तयार नहीं है लेकिन अभी भी इसका आधिकारिक एलाम करने से बच रहे हैं वीडियो डेस्क अमरुजाला.ड़ कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें